हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु देवताओं की हिंदू त्रिमूर्ति में संरक्षक हैं। उनके दस मुख्य Avatar हैं, जिन्हें दशावतार के रूप में जाना जाता है, जिनमें से कुछ है। भगवान परशुराम हिंदू पौराणिक कथाओं के एक पात्र हैं, जिन्हें हिंदू धर्म में सात चिरंजीवी या अमर में से एक माना जाता है। उन्हें भगवान विष्णु का Avatar Avatar माना जाता है, जो देवताओं की हिंदू त्रिमूर्ति में संरक्षक है। परशुराम को एक योद्धा के रूप में चित्रित किया गया है, जिसके पास फरसा है, जिसे परशु के नाम से जाना जाता है, जिसे उन्होंने बड़ी कुशलता से चलाया। उन्हें राम जमदग्नि के नाम से भी जाना जाता है और उन्हें हिंदू पौराणिक कथाओं में सबसे शक्तिशाली योद्धाओं में से एक माना जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार परशुराम का जन्म ऋषि जमदग्नि और उनकी पत्नी रेणुका से हुआ था। परशुराम को रामायण की कहानी में उनकी भूमिका के लिए जाना जाता है, जिसमें वे भगवान राम को भगवान शिव का दिव्य धनुष देते हैं, जिसका उपयोग वे विवाह में सीता का हाथ जीतने के लिए करते हैं। उन्हें कई अन्य कारनामों का भी श्रेय दिया जाता है, जिसमें कई राक्षसों को मारना और भ्रष्ट योद्धा जाति क्षत्रियों को 21 बार खत्म करना शामिल है। नरसिम्हा हिंदू पौराणिक कथाओं में एक देवता है, जो भगवान विष्णु के Avatar Avatar हैं, जो देवताओं की हिंदू त्रिमूर्ति में संरक्षक है। उन्हें एक भयंकर और शक्तिशाली उपस्थिति के साथ आधे आदमी, आधे शेर के रूप में चित्रित किया गया है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार नरसिंह का जन्म अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए हुआ था, जिसे उसके अपने पिता राक्षस राजा हिरण्यकशिपु द्वारा सताया जा रहा था। हिरण्यकशिपु को एक वरदान दिया गया था जिसने उसे वस्तुतः अविनाशी बना दिया था और परिणामस्वरूप वह अभिमानी और अत्याचारी हो गया था। नरसिंह हिरण्यकश्यप के महल में एक खंभे से उभरा और अपने पंजों से उसके शरीर को चीर कर उसे मार डाला। दैवीय हस्तक्षेप के इस कार्य को हिंदुओं द्वारा बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में मनाया जाता है। नरसिंह को हिंदुओं द्वारा साहस और सुरक्षा के प्रतीक के रूप में पूजा जाता है और उनकी उपस्थिति अक्सर इस धारणा से जुड़ी होती है कि भगवान अपने भक्तों की रक्षा के लिए कोई भी रूप धारण कर सकते हैं। उन्हें एक भयंकर और शक्तिशाली देवता भी माना जाता है, जो बुराई को नष्ट कर सकते हैं और ब्रह्मांड में संतुलन बहाल कर सकते हैं। वामन हिंदू पौराणिक कथाओं में एक देवता है, जो भगवान विष्णु के Avatar Avatar हैं, जो देवताओं की हिंदू त्रिमूर्ति में संरक्षक है। उन्हें एक बौने ब्राह्मण के रूप में दर्शाया गया है, जो बहुत बुद्धिमान और ज्ञानी है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार वामन का जन्म अदिति और कश्यप ऋषि से हुआ था। उन्हें राजा बलि की कहानी में उनकी भूमिका के लिए जाना जाता है, जो शक्तिशाली हो गए थे और देवताओं को धमकी दे रहे थे। वामन बौने का रूप धारण करके बाली के पास पहुंचे और अपने लिए तीन पग भूमि मांगी।
बलि ने अनुरोध स्वीकार कर लिया और वामन फिर आकार में बढ़ गया, एक कदम से पृथ्वी को और दूसरे के साथ स्वर्ग को ढक लिया। उसने तब बाली से पूछा कि वह अपना तीसरा कदम कहाँ रख सकता है और बाली ने अपना सिर पेश कर दिया। वामन ने अपना पैर बाली के सिर पर रखा, उसे वश में किया और ब्रह्मांड में संतुलन बहाल किया। वामन को हिंदुओं द्वारा विनम्रता, ज्ञान और न्याय के प्रतीक के रूप में पूजा जाता है। उनकी कहानी महान शक्ति और प्रलोभन का सामना करने पर भी अपनी प्रतिबद्धताओं का सम्मान करने के महत्व को सिखाती है। उन्हें ब्रह्मांड का रक्षक और ज्ञान और ज्ञान का स्रोत भी माना जाता है। उनकी उपस्थिति अक्सर इस धारणा से जुड़ी होती है कि छोटी चीजों में भी महान शक्ति और महत्व हो सकता है। भगवान Krishna हिंदू पौराणिक कथाओं में एक देवता है, जिन्हें भगवान विष्णु के सबसे महत्वपूर्ण और लोकप्रिय अवतारों Avatar में से एक माना जाता है, जो देवताओं की हिंदू त्रिमूर्ति में संरक्षक है। उन्हें एक काले रंग और आकर्षक व्यक्तित्व वाले एक युवा लड़के के रूप में दर्शाया गया है, जो अपने कई वीर कर्मों और दिव्य शिक्षाओं के लिए जाना जाता है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार Krishna का जन्म मथुरा में देवकी और वासुदेव के घर हुआ था, लेकिन वृंदावन के पास के गांव में उनके पालक माता-पिता नंद और यशोदा ने उनका पालन पोषण किया। उन्हें महाकाव्य महाभारत में उनकी भूमिका के लिए जाना जाता है, जिसमें वे योद्धा राजकुमार अर्जुन के सारथी और सलाहकार के रूप में कार्य करते हैं। वह एक चरवाहे लड़की राधा के साथ अपने रोमांटिक रिश्ते के लिए भी जाना जाता है, जिसे अक्सर उनकी दिव्य पत्नी के रूप में चित्रित किया जाता है। Krishna हिंदुओं द्वारा प्रेम, करुणा और ज्ञान के प्रतीक के रूप में पूजनीय है। भगवान राम हिंदू पौराणिक कथाओं में एक देवता है, जिन्हें भगवान विष्णु के सबसे महत्वपूर्ण और लोकप्रिय अवतारों Avatar में से एक माना जाता है, जो देवताओं की हिंदू त्रिमूर्ति में संरक्षक है। उन्हें एक सदाचारी और धर्मी व्यक्तित्व वाले राजकुमार के रूप में दर्शाया गया है, जो अपने कई वीर कर्मों और दिव्य शिक्षाओं के लिए जाने जाते हैं। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान राम का जन्म अयोध्या शहर में राजा दशरथ और रानी कौशल्या के घर हुआ था। उन्हें महाकाव्य रामायण में उनकी भूमिका के लिए जाना जाता है, जिसमें उन्होंने अपनी पत्नी सीता को राक्षस राजा रावण से बचाया था, जिसने उसका अपहरण कर लिया था। अपने समर्पित भाई लक्ष्मण और वानर भगवान हनुमान के साथ भगवान राम को सीता को बचाने और दुनिया को व्यवस्था बहाल करने की अपनी खोज में कई परीक्षणों और क्लेशों का सामना करना पड़ा। भगवान राम हिंदुओं द्वारा नैतिकता, कर्तव्य और सम्मान के प्रतीक के रूप में पूजनीय है। उनकी शिक्षाएं सदाचारी जीवन जीने और भक्ति और वैराग्य के साथ अपना कर्तव्य निभाने के महत्व पर जोर देती हैं।
उन्हें बाधाओं को दूर करने की क्षमता और न्याय और धार्मिकता के प्रति उनकी अटूट प्रतिबद्धता के लिए भी मनाया जाता है। उनकी उपस्थिति अक्सर शांति, करुणा और दिव्य कृपा से जुड़ी होती है।